Hi guys, welcome back. So मैंने आपके हर स्किन प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढ लिया है। इस प्रोडक्ट को यूज़ करने के बाद मुझे चार दिन में जो रिजल्ट मिला है, लिटरली आई कांट बिलीव। तो आज मैं रिव्यू करूंगी Derma co के 10% niacinamide serum को एंड इस सीरम को कैसे लगाना है, सेंसिटिव स्किन के लिए ये सूटेबल है कि नहीं, बेनिफिट क्या है, क्या साइड इफेक्ट है, क्या प्रोज एंड कॉन्स है, कैसे यूज़ करना है, कौन से इंग्रेडिएंट्स के साथ मिक्स करना है, कौन से प्रोडक्ट्स के साथ यूज़ नहीं करना है। There's a lot of thing I need to talk about, so let's get started. Now here's the thing, यहाँ पे 10% niacinamide का कॉन्सेंट्रेशन यूज़ किया गया है। Now generally niacinamide 2% से 5% ही ज़्यादा रिकमेंडेड है एंड 2% से 5% कॉन्सेंट्रेशन में ये बहुत इफेक्टिवली काम करता है। लेकिन अगर आपके स्किन केयर प्रोडक्ट में 10% niacinamide है then also it's safe and ये सेफ जोन के अंदर ही है। लेकिन आप 10% से ज़्यादा यूज़ मत करो, मार्केट में अवेलेबल भी नहीं है। But the thing is buildup मत करो, मतलब इसे लगाने के बाद आप कोई और ऐसा प्रोडक्ट मत लगाओ जिसमें niacinamide है, वरना बहुत ज़्यादा हाई कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगा। अब इसे लगाना कैसे है, तो आप इसे डेली लगा सकते हो, दिन या रात जब मन चाहे आप इसे लगा सकते हो। एंड आपको बेसिकली फेस वॉश करना है, टोनर लगाना है, फिर इसे लगाना है एंड then आप मॉइस्चराइजर के साथ फॉलो अप कर सकते हो। अब बात करते हैं साइड इफेक्ट के बारे में। तो niacinamide का वैसा कोई साइड इफेक्ट है नहीं, बिकॉज आपको पता है niacinamide एक्चुअली क्या है, ये है विटामिन बी थ्री। तो विटामिन बी तो ऑब्वियसली हमारे लिए बहुत अच्छा है, तो इसका वैसे कोई साइड इफेक्ट नहीं है। लेकिन हाँ, आई वुड रिकमेंड अगर आपको बहुत सेंसिटिव स्किन है देन आप 10% कॉन्सेंट्रेशन यूज़ मत करो, आप 2% से 5% के बीच ही रहो। नाउ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताती हूँ, एक्टिव इंग्रेडिएंट को आपको बहुत सोच समझ के दूसरे एक्टिव इंग्रेडिएंट के साथ मिक्स करना पड़ता है। तो स्क्रीन पे देखो, यहाँ पे मैंने जिन इंग्रेडिएंट्स का नाम मेंशन किया है उनके साथ आप niacinamide को ज़रूर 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 कॉम्बाइन करो, इससे आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बट अभी आपको स्क्रीन पे जिन इंग्रेडिएंट्स का नाम दिख रहा है उसके साथ आप niacinamide को कॉम्बाइन मत करो तो ही बेहतर है, मतलब you can not. All right, तो अब बात करते हैं इसे यूज़ करके मेरा एक्सपीरियंस कैसा था। टू बी ऑनेस्ट बहुत अच्छा था। मतलब जनरली मैं ये पसंद नहीं करती कि चीज़ें बहुत हायर कंसंट्रेशन में हो, but in this case this is fine. First जो मुझे सबसे अच्छा लगा, I don't know if you can see, यहाँ पे एक acne आया था, छोटा सा acne, एंड जिस दिन acne आया उसके अगले दिन मैंने niacinamide serum लगाया and you can believe within four days acne 80% भाग गया। This is just amazing. देखो acne वैसे आता है तो इतनी जल्दी तो नहीं जाता, एंड मैं, मेरी एक गलत हैबिट है कि मैं हमेशा बर्स्ट कर देती हूँ, बट बर्स्ट करने के बाद तो वैसे भी एक पिगमेंट तो छोड़ ही जाता है acne, but in this case you can barely see any pigmentation. So this is really amazing. Pigmentation को कंट्रोल करने के लिए दिस इज जस्ट अमेजिंग। तो मेरी ऑयली टू कॉम्बिनेशन स्किन है and you know open pore is not a new thing, but इस सीरम को लगाने के बाद आई सॉ मेरे जो पोर्स है वो विजिबली रिड्यूस हो गए हैं एंड लाइक like, मैंने ऐसा इफेक्ट इससे पहले कभी नहीं देखा। इसके अलावा आई हैव टू से आपके स्किन में ग्लो भी ऐड करता है एंड ये ना आपके स्किन को ओवरऑल बहुत अच्छे तरीके से इम्प्रूव करता है। So I don't have a proper word for this, but I would say this is a must buy product. But again अगर आपका सेंसिटिव स्किन है तो आप लोअर कॉन्सेंट्रेशन में ट्राई करो या फिर आप स्मिटन से जाके एक ट्रायल प्रोडक्ट ऑर्डर करो, ट्राई करो, देखो कैसा लग रहा है, फिर आप इसका फुल साइज वेरिएंट परचेज कर सकते हो। So that's it for today. I hope this video was helpful. I personally love this product and I think अगर आप ट्राई करोगे तो आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। This was not a promotion, this was completely my honest review. तो मिलेंगे बहुत जल्दी, टिल then, अन्यंग।